हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे इस लर्निंग प्लेटफॉर्म BSc Bio Wallah में। स्टूडेंट, प्रीवियस क्लास में मैंने आपको लाइकेन के बारे में बताया, आज इस लेक्चर में हम आपको Mycorrhiza के बारे में बताएंगे कि Mycorrhiza क्या होता है। देखिए, Mycorrhiza एक ग्रीक वर्ड है जो कि दो शब्दों से मिलकर बना है, ठीक है, जिसमें माइक जो माइको है वो माइकीज से लिया गया है और जो राइजा है इसका मतलब होता है रूट, ठीक। माइकीज मतलब फंजाई और राइजा मतलब होता है रूट ऑफ फंजाई, ठीक। तो यानी कि जो फंजाई होता है उसके रूट और प्लांट के बीच में जो एसोसिएशन होता है उसको कहते हैं हम लोग Mycorrhiza, ठीक। यानी कि फंजाई और फंजाई के रूट में, मान लीजिए अगर कोई प्लांट है, लाइकेन है, तो लाइकेन के रूट में और उस जो प्लांट है उसके बीच में जो एसोसिएशन है, जो उस दोनों में कॉम्बिनेशन है, उसको हम लोग कहते हैं Mycorrhiza. तो ये किसमें देखने को मिलता है? फंजाई के प्लांट में, ठीक है। तो यानी कि आप कह सकते हैं कि रूट फंजाई, ठीक, कोई रूट हो गया और फंजाई है, इस दोनों के बीच में जो एसोसिएशन होता है उसको हम लोग कहते हैं माई mycorrhiza. It means root of fungi, ठीक। तो रूट, जो फंजाई का रूट होता है उसमें Mycorrhiza का एसोसिएशन देखने को मिलता है, ठीक है। होता क्या है इसमें, जो Mycorrhiza होता है, ठीक, Mycorrhiza में दो प्रकार के Mycorrhiza देखने को मिलते हैं, एक एक्टोमाइकोराइजा, दूसरा मिलता है आपका इंडोमाइकोराइजा, ठीक है। क्या? इंडोमाइकोराइजा, ठीक है। जो एक्टोमाइकोराइजा होता है ये रूट के, किसकी, ये फंजाई के रूट के चारों तरफ एक्सटर्नली अराउंड उसके रूट के टिप पर एक स्ट्रक्चर बनाता है जिसको कहते हैं हम लोग इंटर, सॉरी, जो रूट होता है करता क्या ये, मान लीजिए अगर ये रूट है किसकी, फंजाई की, ऐसे रूट है फंजाई की, तो इसमें करता क्या ये, ये के एक्सटर्नली यानी कि बाहर की तरफ, बाहर की तरफ क्या बनाता है, सीथ बनाता है, ऐसे ऐसे सीथ बनाता है, ठीक, सीथ बनाता है जिसको कहते हैं हम लोग एक्टोमाइकोराइजा, ठीक। जो एक नेट लाइक दिखाई पड़ती है, जैसे जाल हो उस प्रकार से दिखाई पड़ती है। क्यों? क्योंकि ये जो सीथ होती है वो एक नेट लाइक दिखाई पड़ती है। और एक साइंटिस्ट थे हर्टिक, हर्टिक नेट, इन्हीं के नाम पे इनका नामकरण कर दिया गया।
जो हाइपी होती है वो पेनिट्रेटली दिखाई पड़ती है, इसलिए लगता है ये चुभाती नहीं हो, पेनिट्रेट सुई की आकार की होती है, ठीक। इसमें इंटरसेलुलर स्पेसेस होता है, ठीक। इसमें एपिडर्मी एपिब्लेमा होता है, कार्टेक्स होता है और रूट जो सेल्स होती है वो एब्सेंट होती है, ठीक। तो मैंने बताया लैंग्वेज के माध्यम से समझिए, the mutual symbiotic association between fungi and root of vascular plant is known as mycorrhiza. It was discovered by German botanist Frank. Mycorrhiza are two types, पहला एक्टोमाइकोराइजा, दूसरा क्या है एंडोमाइकोराइजा, ठीक, एंडोमाइकोराइजा। लैंग्वेज के माध्यम से समझिए, सारी बातें भी क्लियर हो जाएगी। The fungi forming external sheath O R R mantle around root tip is known as ectomycorrhiza, ठीक। यानी कि मान लीजिए ये फंजाई का रूट है, इसके साथ बाहर क्या बनाया हुआ है, इसके बाहर बनाया हुआ है मेंटल अराउंड रूट सीथ, ठीक है, जो एक्सटर्नली जो ये नेट की तरह दिखाई पड़ता है, इसमें हाइफी होती है, ठीक है, और ये रूट की तरह रूट टिप इसमें होती है, लास्ट में से रूट है तो इसका जो होता है ये रूट टिप होता है। इसको हर्टिंग ने खोजा था, इसलिए इसको हम लोग कहते हैं क्या, हर्टिंग यानी कि नेट, ठीक है। ये जो नेट रूट का टिप होता है ये पेनिट्रेटली दिखाई पड़ती है, लगता है ये सुई की तरह, सुई की आकार की तरह हो, इसके इसके बीच में इंटरसेलुलर स्पेसेस होती है एक के दूसरे के बीच में, ठीक। और जो हाइपी होती है हर्टिंग नेट की तरह दिखाई पड़ती है, लेकिन इसमें हास्टोरिया नहीं होता, ठीक है, और ये रूट में यानी कि प्लांट के रूट में प्रेजेंट होता है, ठीक। अब इसी को लैंग्वेज के माध्यम से सारी बातों को आप लोग समझ लीजिए। External around root tip is known as ectomycorrhiza. The external sheath of fungal hyphae form a net, net around the root tip is called as Herting net. Name after discover Herting, the hyphae of fungi can penetrate the intercellular spaces of the epidermis or epiblema and cortex, but do not, do not into the root cell. The hyphae of Herting net do not form haustoria. The ectomycorrhiza are present mainly on the root forest tree such as coniferous and oak. ठीक, दूसरा आपका endomycorrhiza. The fungi forming much branching net-like structure and vascular in the cells of cortex of root is known as endomycorrhiza. ठीक, in such type of fungi Form much branch brush like structure called as arbuscule, ठीक है, arbuscule and bladder like structure called as vesicle. The vesicle is stone, sorry, the vesicle is food store organ of the fungals, ठीक है। Thus endomycorrhiza with vesicle and arbuscule is known as vesicular, vesicular arbuscular, ठीक है, arbuscular mycorrhiza V A M. आप देख सकते हैं कि आपको एपिब्लेमा दिखाई पड़ रहा है, ये सेल्स ऑफ कॉर्टेक्स है बीच में, यहाँ पे क्या है, रूट की हेयर्स है, ये क्या है, रूट हेयर्स है, ठीक। आगे समझिए, अब देखिए ये क्या है, सेल्स ऑफ कॉर्टेक्स है, ठीक। अब आप देख सकते हैं कि जो ये सेल्स ऑफ कॉर्टेक्स है उसके बगल में आर्बस्कल है जो कि much branching branch like structure है, जैसे लगता हो कि यहाँ पे ब्रश लगा हुआ है, ठीक। उसके बगल में क्या होता है, जो ये एपिब्लेमा होता है उसके बीच में यहाँ से फंगल हाइफी निकलती है जो कि पेनिट्रेट करती हुई एक रूट हेयर बनाती है, ठीक। और क्या ये रूट हेयर है। और यहाँ पे क्या होती है, वेस्किल लगी होती है जो कि स्टोर फूड मटेरियल होता है, जिसको हम लोग वी ए एम वैम बोलते हैं। बात आती है सिग्निफिकेंस ऑफ Mycorrhiza. Mycorrhiza का क्या महत्व है, तो इसके कुछ इंपॉर्टेंस है जो कि नीचे इस प्रकार से दिया गया है, एक एक करके हम लोग समझते हैं, ठीक। पहला है रूट सिस्टम ग्रोथ। जो Mycorrhiza होता है ये प्लांट को रूट यानी कि रूट से सपोर्ट प्रोवाइड करता है, इब्लास्टमेंट करता है, ठीक है। यानी कि जो Mycorrhiza होता है इसको सपोर्ट प्रोवाइड करता है जो ये रूट होता है, ठीक। यानी कि जो Mycorrhiza कहाँ पे होगा, रूट में, जो कि प्लांट को सपोर्ट प्रोवाइड करता है, ठीक। It increase the absorption area many times, ये जो एब्जॉर्ब करता है वाटर मिनरल्स को, इसकी एरिया को ये बढ़ाता है। न्यूट्रिएंट इफिशियंसी, Mycorrhiza जो हाइफी होता है वो ट्रांसपोर्ट का काम करता है रूट में, ठीक। दूसरा है improve the utilization of soil nutrient such as nitrogen, phosphorus, potassium and micronutrient, ठीक। जो Mycorrhiza होता है, जो रूट का पार्ट होता है, ये नाइट्रोजन को, फास्फोरस को प्लांट के अदर पार्ट तक, रूट से अदर पार्ट तक पहुंचाने का काम करता है। जो Mycorrhiza होता है ये वाटर को एब्जॉर्ब करता है और प्लांट को देता है। ये पूरा Mycorrhiza के बारे में रहा। आप यहाँ से नोट्स बना लीजिएगा। अगर आपके कोई डाउट, कोई क्वेश्चन है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ लीजिएगा। नेक्स्ट लेक्चर में हम आपके साथ डिस्कशन करेंगे एक नई यूनिट के साथ जिसका नाम है माइकोलॉजी। क्या नाम है? माइकोलॉजी, ठीक है। तो माइकोलॉजी क्या होता है नेक्स्ट लेक्चर में आपको हम लोग आपके साथ डिस्कशन करेंगे। अगर आपके कोई डाउट, कोई क्वेरीज, क्वेश्चन हो आप कमेंट बॉक्स में पूछ लीजिएगा, ठीक। अगर वीडियो पर पहली बार है वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबा लीजिए ताकि आपको डेली डेली नोटिफिकेशन से मिलते रहे और BSc सेमेस्टर की तैयारी आपकी अच्छे से हो सके।